राम राम राम, नमस्कार। education system bihar में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में बात करने वाले बिहार STET के बारे में। STET शिक्षक अभ्यर्थियों के लिए बड़ी खबर निकल कर सामने आ रही है। सृजित एवं सुखी तैंतीस हज़ार नौ सोलह पद अब नहीं रहा। इस वीडियो में इन महत्वपूर्ण बिंदुओं पर बात करने वाले हैं। सभी विषयों के अभ्यर्थियों के लिए यह बड़ी खबर कही जा सकती है। अब एक और झटका, तो एक तरह से एक झटका की ही तरह आप लोग समझ सकते हैं। एक और झटका इसलिए कह रहे हैं कि इससे पहले भी आप लोग जानते हैं कि 12 मार्च दो हज़ार इक्कीस को रिजल्ट Qualified के रूप में जारी किया गया था और उस दिन merit list और नोट इन merit list का कोई जिक्र नहीं था। उस दिन कटअप भी जारी नहीं किया गया था और नौकरी पक्की का आश्वासन दिया गया था, जिसकी पुष्टि बाद में शिक्षा विभाग के प्रधान सचिव अपर मुख्य सचिव जी द्वारा भी की गई थी। और 12 मार्च 2021 को बात करें तो उस दिन कोई डिक्रीजिंग ऑर्डर में लिस्ट भी जारी नहीं हुआ था, जैसे कि उच्च प्राप्तांक से न्यून प्राप्तांक। तो ये बातें निकल कर सामने आती है। आरटीआई का रिप्लाई भी ठीक से नहीं आता है, स्पष्ट से नहीं आता है और रिप्लाई आता ही नहीं है। तो ये सभी बातें हैं, जितने Qualified कितने हैं ये सभी पूछे जाने पर तो बहुत सारे महत्वपूर्ण बिंदु हैं। ये सभी बातें पिछले कई वीडियो में देख चुके हैं। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि आरटीआई रिप्लाई के बारे में विज्ञापन में दिया गया था कि परीक्षा फल प्रकाशन की तिथि से 30 दिनों तक ही प्राप्त किया जा सकेगा सूचना STET के बारे में। तो ये सभी बातें निकल कर सामने आती है। तो ये सभी महत्वपूर्ण बिंदुओं को देखने के बाद सभी मानकर चल रहे थे कि नौकरी पक्की है, जैसा कि 12 मार्च दो हज़ार इक्कीस को यह बताया गया था, नौकरी पक्की का आश्वासन दिया गया था। तो सभी मानकर चल रहे थे कि नौकरी पक्की है। वे अपने सगे संबंधी रिश्तेदारों को यह बता चुके थे कि Qualified हैं और नौकरी पक्की है। उसके बाद आगे देख लेते हैं कि ये सभी बातें हैं। ऐसे में अभ्यर्थियों को अंधकार में रखना अभ्यर्थियों की भावनाओं को ठेस पहुंचाने वाली बात है। अब आगे देख लेते हैं तो वो भी एक झटका ही कहा जाए, 3 महीने के बाद लगा था। उसके बाद फिर कुछ दिन के बाद 26 जून को यह आदेश लेटर जारी होता है। उसके बाद सभी फिर से Qualified होते हैं और सभी योग्य होते हैं शिक्षक बनने के लिए। अब प्रबल दावेदार हैं सभी। तो ये सभी बातें देख चुके हैं, सभी योग्य हैं। अब आगे देख लेते हैं, 4 दिनों के लिए यह एक झटका था। असल बात यह है कि 4 दिनों के लिए नहीं कहा जा सकता है, यह तो बाद में ही एक दिन के बाद ही इस पर विचार शुरू हो गया था। जैसे कि 21 जून को रिजल्ट आता है, उसके बाद एक दिन के बाद विचार शुरू हो गया था और 26 जून को लेटर होता है, जारी होता है, जिसमें सभी को अवसर दिया जाता है, सभी Qualified अभ्यर्थियों को मौका दिया जाता है। तो ये सभी बातें हैं। और Qualified का मतलब ही होता है योग्य, अर्थात शिक्षक बनने के योग्य हैं। तो ये सभी बातें हैं। तो ऐसे में कहा जा सकता है कि merit list और नोट इन merit list अर्थहीन समझा जा सकता है। ऐसे भी STET में Qualified के ही तरह में रिजल्ट आता है, Qualified के रूप में रिजल्ट जारी होता है और ऐसे ही प्रमाण पत्र निर्गत किया जाता है। प्रमाण पत्र की बात करें तो यहाँ पर रिजल्ट कार्ड दिया जाएगा। तो ये सभी बातें हैं, प्रमाण पत्र के रूप में रिजल्ट कार्ड दिया जाएगा। तो ये सभी बातें निकल कर सामने आती हैं। बात कर लेते हैं सृजित एवं सुखी तैंतीस हज़ार नौ सोलह पद अब नहीं रहा। तो इन महत्वपूर्ण बिंदुओं के बारे में विचार कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं क्लास नौवीं से बारहवीं के लिए नोट देख लीजिए। संकल्प सभी पंचायत में एक एक उच्च माध्यमिक विद्यालय का लक्ष्य। जैसा कि पिछले कई वीडियो में बात कर चुके हैं, तिरासी सौ छियासी ग्राम पंचायत के विद्यार्थी अपने ही पंचायत में इंटर तक की पढ़ाई कर सके, इसलिए सभी विषय के शिक्षक उपलब्ध होने चाहिए सभी उच्च माध्यमिक विद्यालय में। तो ये सभी बातें देख चुके हैं। अब आगे देख लेते हैं हेडमास्टर के, आप लोग देख सकते हैं सृजित एवं स्वीकृत पद तिरपन सौ चौंतीस। तो उस अधिसूचना जिसको आप लोग नोटिस या फिर नोटिफिकेशन जो कहें आप लोग, तो उसमें देख चुके हैं तिरपन सौ चौंतीस पद के बारे में, सृजित एवं स्वीकृत पद। तो उसमें आप लोग ये भी देखे होंगे कि उत्क्रमित उच्च माध्यमिक विद्यालय की संख्या देखे होंगे तेईस सौ छियासी। तो ऐसे विद्यालय की संख्या देखे होंगे निर्धारित मापदंड को पूरा करने वाले मध्य विद्यालय से उच्च माध्यमिक विद्यालय में अपग्रेड किया गया है। तो किसको अपग्रेड किया गया है? मध्य विद्यालय को उच्च माध्यमिक विद्यालय में, जो कि मापदंड को पूरा करता है। तो इसकी संख्या तेईस सौ छियासी है। ठीक है, इसके बारे में आप लोग देखे होंगे, उस सूचना में, अधिसूचना में देख चुके होंगे। अब आगे देख लेते हैं, और भी देखे होंगे। माध्यमिक विद्यालय विहीन पंचायत में उनतीस सौ अड़तालीस विद्यालय जो कि नव स्थापित के बारे में बताया गया था। तो ये सभी बातें देख चुके होंगे। अब दोनों को ऐड करते हैं आप लोग तो कितना होता है? तो तिरपन सौ चौंतीस होता है। कुल आप लोग देख लिए हैं तिरपन सौ चौंतीस होता है। अब आगे बात कर लेते हैं, जो बात करें सूचना अधिसूचना जो जारी हुआ था तैंतीस हज़ार नौ सोलह पद सृजित एवं स्वीकृत के लिए, उसमें आप लोग देखे होंगे तो चौबीस सौ पचहत्तर और उनतीस सौ पचास को ऐड करके बताया गया था अधिकतर विषयों में। एक द्वितीयक विषय को छोड़ दिया जाए तो अधिकतर में यही बताया गया था। तो उसमें आप लोग देखे होंगे चौबीस सौ पचहत्तर बताया गया था, जबकि आप लोग यहाँ देख सकते हैं अपग्रेड जो स्कूल है इसकी संख्या तेईस सौ छियासी अब हो गया है, जो कि मध्य विद्यालय से उच्च माध्यमिक विद्यालय में अपग्रेड किया गया है। तो इसकी संख्या अब घट चुकी है, मापदंड को पूरा, तो ये सभी बातें हैं तो घट चुकी है। इधर भी देख सकते हैं उनतीस सौ पचास पहले था नव स्थापित, अब आगे देख सकते हैं आप लोग उनतीस सौ अड़तालीस हो गया है, तो ये भी संख्या घट चुका है। तो ऐसे में आप लोग मान कर चलें कि जो तैंतीस हज़ार नौ सोलह पद हैं तो उतने तो पद अब नहीं रहेंगे, ऐसा समझा जा सकता है, मानकर आप लोग चल सकते हैं। तो तिरपन सौ चौंतीस अब पद ऐसे में हो जाते हैं। चौवन सौ पच्चीस पहले पद थे, अब तिरपन सौ चौंतीस पद आप लोग को देखने को मिल सकता है, क्योंकि जब विद्यालयों की संख्या ही यदि घट जाए तो स्वतः ही बात है कि शिक्षक की संख्या भी घट जाएगी। तो इसीलिए तो पहले से भी कहते थे कि विद्यालयों की संख्या को देखते हुए रिक्तियों की संख्या काफ़ी अधिक समझी जा सकती है। तो जी बिल्कुल इसी अनुसार से आप लोग समझ सकते हैं।
कि विद्यालयों की संख्या यदि घट जाए तो रिक्तियों की संख्या घटेगा ही। तो ये सभी बातें तो स्वतः ही घट जाए तो ये सभी बातें निकल कर सामने आती है। आप लोग खुद विचार कर सकते हैं, अनुमान लगा सकते हैं, आप लोग अपना तर्क बता सकते हैं इन सभी बातों के लिए। तो जैसा अनुमान है वैसे में आप लोग मान कर चलें कि तैंतीस हज़ार नौ सोलह पद अब नहीं रहे। वैसे इससे भी अधिक पद हो सकते हैं विद्यालयों की संख्या को देखते हुए, आप लोग यहाँ भी देख सकते हैं। तो आगे बात करने वाले हैं अगले वीडियो में, तो तब तक के लिए शिक्षा से संबंधित तमाम जानकारी के लिए सब्सक्राइब करें education system bihar को। तो बस इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।